आज हम आपके सामने फोनिक वर्ड्स में फिर से लेके आए हैं एक एग और am. वॉवेल ए के जो प्रोनाउंसिएशन है उसमें हम एग और एम के वर्ड्स लेके आए हैं कि आप बच्चे को किस तरीके से सिखाएँगे और एक Worksheet भी इसमें है कि किस तरीके से उसे प्रैक्टिस कराएँगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट है हमारा एग और एम। अब एग से क्या प्लस करके क्या बन रहा है? अगर हम उसमें बी ऐड करेंगे तो क्या बनेगा? बैग। और इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे होगा? ए का होता है ए और जी का होता है ग, तो क्या बना? एग। अब इसमें हम बा लगा देंगे तो क्या बनेगा? बैग। लैग, एल करना है, एन करना है तो क्या होगा? नैग, वैग, टैग एंड रैग। इसी तरीके से अगर हम एम की बात करें तो ए का क्या होगा? ए और एम का होगा म, एम। तो इसे क्या पढ़ना है? एम। तो जे लगाएँगे तो क्या बनेगा? जैम, डैम, कैम, याम और रैम। तो इस तरीके से बनेंगे वर्ड्स। इसके पहले मैंने जो वीडियोस डाले हैं उसमें ऐप में डाले हैं, एन में डाले हैं, एट में डाले हैं, तो मैं, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा और क्लियर होगा आगे बच्चे को आपको कैसे बढ़ाना है। Then fill up आप उसको इस तरीके से दे सकते हैं। जब यह वर्ड्स आप सिखा रहे हैं तो कैसे लैग कुछ भी बच, बच्चा फिल करेगा, जैसे बैग, रैग, यहाँ वो एम भी लिख सकता है, बट अगर अभी आपने जैसे एग सिखाया है, जैसे रैम भी है वर्ड, तो अभी वो रैग के वर्ड्स भर रहा है। फिर जैसे नैग, टैग और वैग, तो इस तरीके से फिलिंग्स करेगा। फिर कुछ आप उसको पिक्चर्स बना के दीजिए, वो उसको फिल करेगा। जैसे इसीलिए मैंने लास्ट में एग लगा दिया, मतलब कि एग के वर्ड है, बच्चे को ये अपने आप ऑटोमेटिकली समझ में आएगा एग है, तो मीन्स हमें फर्स्ट लेटर ही लिखना है। तो ये जैसे क्या होगा, बैग, रैग। रैग एक कोई छोटा सा कपड़ा होता है जो क्लीनिंग के लिए यूज हो सकता है, या पोछा भी बोल सकते हो। टैग, वैग। वैग क्या होता है? कोई भी चीज, जैसे मान लीजिए टेल है तो जो ऊपर नीचे अपवर्ड फॉरवर्ड और इधर साइड में घूमती है उसे हम बेसिकली वैग कहते हैं। अब जैसे एम की इधर बात करें तो क्या, डैम, जैम और ये है यैम। यैम एक फ्रूट बोल सकते हो आप या वेजिटेबल जो खाने में यूज होता है। इस तरीके से आप बच्चे को <coughs> बच्चे को वर्ड्स भी दे सकते हो, मतलब वर्ड्स नहीं लेटर्स भी दे सकते हो, जिससे कि बच्चा ऐसे समझ के करेगा। जैसे उसने बी फिल कर दिया है तो बी में वो सर्कल कर दे, मतलब बी हो गया है, देन आर हो गया, टी हो गया या डब्ल्यू हो गया। तो आप बच्चे को सेपरेटली भी दे सकते हो, साथ में भी दे सकते हो कंबाइन करके। तो इस तरीके से आप हेल्पिंग वर्ड्स भी दे, लेटर्स भी दे सकते हो।
फिर अगर हम नेक्स्ट बात करें तो कैसे कर, आप दे सकते हैं circle and colour similar words. अब जैसे जब बच्चे ने उतना कर लिया, जब आप एक चीज इतना ये जरूर ध्यान रखिए, जैसे आप हम लोग जैसे पढ़ रहे हैं एग या एम जो भी है, इसके पहले हमने जितने वर्ड्स पढ़ रखे हैं ऐप एट, उसको भी कोशिश करिए इसमें इन्वॉल्व करने की, तभी इससे बच्चे को रिकॉग्नाइज करने की जो पावर है वो थोड़ा इंक्रीज होगा कि कैसे क्या हमें है, किस तरीके को क्या प्रोनाउंस किया करते हैं और कैसे करते हैं। जैसे बैग, डैम, टैक्स, बैग, तो यानी फिर से बैग आ गया, अभी तक और कुछ आया नहीं था, तो यानी बैग हमारा क्या है, सिमिलर वर्ड है। कलर भी कर सकते हैं इसको जैसे मैंने लिखा है। फिर जैम, बैग फिर से आ गया, डैम, रैग, रैम, यैम, अभी तक तो कोई रिपीट नहीं हुआ। फिर रैग, रैग रिपीट हुआ है तो रैग को हम सर्कल कर देंगे। Tag, dam, dag, tag, tag repeat हुआ है तो टैग को हम सर्कल कर देंगे। रैम और जैम, वैग, बैग, वैग यानी वैग, टैग, वैग, फिर से वैग आ गया। जैम, डैम, जैम यानी फिर से जैम आ गया। रैम, जैम, जैम, यैम, डैम, इस तरीके से आप इस तरीके से मैचिंग भी दे सकते हो। ये मैंने जस्ट एग्जांपल लिए हैं, फोर फोर ले लिए हैं सिंपल से, आप ज्यादा से दे दीजिए। इसमें ऐप और एट एंड जो पढ़ चुके हैं वो भी इंक्लूड करिए। बैग, जैसे बैग बैग से मिलाएगा, रैग रैग से, टैग टैग से, वैग वैग से, डैम डैम, जैम, रैम और यैम। तो इस तरीके से भी आप दे सकते हो। रीराइट जंबल वर्ड्स, इस तरीके से आप जंबल वर्ड्स भी बच्चे को दे सकते हो कि वो कैसे करेगा। जैसे इसमें मैंने दिखा है ए बी जी, तो क्या बनेगा, B A G bag, R G A, तो क्या बनेगा, आर ए जी रैग, क्योंकि अभी हमने रिसेंटली एग के वर्ड्स पढ़े हैं। Tag, T A G tag, wag W A G wag, A M D mad भी बन सकता है, बट अभी जैसे हमने एम पढ़ रहा है पढ़े हैं इसलिए डैम करेंगे। मैड भी बच्चा लिखेगा तो आपको गलत नहीं करना, ये भी चीज आप ध्यान रखिए। एम ए आर, अब जैसे जैसे आम भी बन सकता है बट बच्चा अभी नहीं जैसे इतना पढ़ा होगा या उसको आता है तो अच्छी बात है, उसको आप कट नहीं करिए। रैम और यैम, इस तरीके से आप करिए। फिर जैसे आप एक साथ कई सारे वर्ड्स, मैं बार बार कह रही हूँ पुराने भी दीजिए, आप ऐड भी दीजिए, सारे एक साथ दीजिए। और जैसे सर्कल द आप बोलो, सर्कल द एम वर्ड्स करेगा या सर्कल द एग वर्ड्स करेगा, तो जैसे पढ़ेगा वो बैग, रैग, डैम, रैग, तो एम कौन से में आया, इसमें आया। Tag, tax, jam, can, jam, man, hat, yam, can, yam, ran, tam, van, red, tam, mat, sat, bag, jam, प्रोनाउंसिएशन में ध्यान दीजिए, बच्चों का जो PHONIC SOUND है उस पर ध्यान दीजिए। पैट, सैट, टैन, रैम, तो ये आप इस तरीके से भी करवा सकते हैं। फिर बच्चे से बोल दीजिए, जैसे मान लीजिए आपने कैटरपिलर बना दिया, उसको कितने वर्ड बना दिया है, कितने वर्ड्स उसको आते हैं एग से रिलेटेड या एम से रिलेटेड, तो जैसे बच्चा लिखेगा जो भी उसको याद हो, बैग, रैग, टैग, वैग। इसी तरीके से एम में मान लीजिए जैम, रैम, टैम और डैम हो सकता है। तो इस तरीके से उसको अगर वो टू भी लिखता है, थ्री लिखता है या इससे ज्यादा भी लिखता है तो अच्छी बात है, बट टू थ्री भी लिखता है तो इट्स वेल एंड गुड कि चलो हाँ बच्चे को समझ में आ रहा है, बेसिकली यही होता है। फिर लास्ट मैं हर बार आपको देती हूँ, बच्चों को एक कॉम्प्रिहेंशन जैसा छोटा जरूर दीजिए बच्चों को, और search, search, circle, write, ag and am words जैसे, और इसका मतलब भी बच्चों को समझाइए। A cab is by the dam, a cab थी तो किसमें हमें करना है, एग और एम के करने हैं, जबकि देखिए एब हमने पहले पढ़ा था, तो एम डैम, तो बच्चा लिखेगा a man is in the cab, an पहले पढ़ा था पर ये ऐप भी पढ़ा था बट नहीं, अब बैग, बैग आया ना तो B A G bag is on the cab, the bag has a tag, तो बैग और फिर से बैग और tag. A ram is by the cab, cab के पास क्या था, ram, the ram has a yam, ram और यैम। तो देखिए ये सारे जो वर्ड्स हैं, कैब, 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 मैन आप ले लीजिए, या जैसे और कहीं आया है कैब, तो ये भी वर्ड्स हैं जो बच्चों को स्ट्राइक करेंगे, अरे ये भी तो कुछ इसी से रिलेटेड है, तो लेकिन बच्चा इससे रिकॉग्नाइज अच्छे से करेगा। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.